शीर्षक मलयाल मंत्र। अम्माचा गांव केरल के दिल में बसा हुआ, हथेली पर रखने लायक छोटा सा था। नारियल के पेड़ों का जंगल और बीच से लहराती नदियां, ये मेरा बचपन का मैदान था। पर एक दिन अचानक सब बदल गया। दादी जी की पुरानी डायरी पढ़ते हुए मेरी नज़र एक अजीब से निशान पर पड़ी। वो एक नक्शा था जो जंगल के बीचों बीच छिपे हुए मंदिर की ओर इशारा करता था। मैं हमेशा से रोमांच का दीवाना रहा हूं। नक्शा देखते ही मेरे रोए खड़े हो गए। मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त रवि को ये बात बताई। रवि भी कमाल का साथी निकला। हमने अगले ही दिन जंगल का रुख किया। हवा में इलायची की खुशबू घुली हुई थी। सूरज की किरणें पेड़ों के बीच से छनकर आ रही थी। जंगल घना था, पेड़ों की जटिल जड़ें हमारे रास्ते में रोड़े अटका रही थी। अचानक एक रंगीन तितली हमारे आगे आगे नाचने लगी, मानो रास्ता दिखा रही हो। हम तितली के पीछे पीछे चलते गए। कुछ देर बाद हम एक खूबसूरत घाटी में पहुंचे। वहां एक प्राचीन मंदिर था जिसके शिखर आसमान को छू रहे थे। मंदिर के दरवाजे पर नागों की नक्काशी थी। थोड़ी हिम्मत जुटाकर हमने दरवाजा खोला। अंदर का दृश्य अविश्वसनीय था। सोने की मूर्तियां चमक रही थी, हर तरफ हीरे जवाहरात बिखरे पड़े थे। मगर ये सब देखने से पहले ही हमारी सांस अटक गई। मंदिर के बीचों बीच एक विशालकाय हाथी की शिलामूर्ति थी जिसकी सूंड से धुआं निकल रहा था। घबराहट के साथ ही जिज्ञासा भी जगी। हम धीरे धीरे उस शिलामूर्ति के पास गए। तभी धुएं के बीच से एक आवाज गूंजी, बच्चों डरो मत, मैं इस मंदिर की रक्षक हूं। आवाज हवा में तैर रही थी। हमने चारों ओर देखा पर कोई नहीं दिखा। आवाज फिर बोली, मैं आपकी दादी जी की पुरानी सहेली हूं। उन्होंने इस मंदिर के राज को आप तक पहुंचाया है। क्या आप मेरी मदद के लिए तैयार हैं? हमने बिना किसी हिचकिचाहट के हां कर दी। ये कहानी तो अभी शुरुआत है। आगे चलकर हमें पता चला कि मंदिर में छिपा हुआ एक शक्तिशाली मलयाल मंत्र है जिसे बचाने की जिम्मेदारी हमारी थी। इसके लिए हमें जंगल के खतरों से जूझना था, चालाक चोरों को मात देनी थी और प्राचीन पहेलियों को सुलझाना था। क्या हम मलयाल मंत्र को बचा पाए? ये जानने के लिए आपको मेरी अगली कहानी सुननी होगी। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी दिलचस्प और रोमांचक लगी होगी। अब आप मुझे बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। धन्यवाद। अगर आपको ऐसी ही ज्ञान से भरी कहानियां सुनना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इस कहानी को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। जय हिंद।